जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, केवल एक बार माता काली के मंदिर में ये छः चीज़ चढ़ा के देखना, माता आपके एक बोलने से वो करेगी जो आप चाहोगे। जी हाँ भक्तों, कुछ लोग क्या है मेरे पास कमेंट करते हैं कि हमने माता से मनोकामनाएं मांगी है, अपने कार्य सफल करने के लिए बोला, लेकिन अभी तक हमारा कुछ भी नहीं हुआ। और कहने को हम अपने घर में माता की पूजा पाठ बहुत करते हैं, सुबह शाम की पूजा पाठ करते हैं, माता के हर शनिवार मंदिर भी जाते हैं दर्शन करने, और माता के अनेक मंत्रों को भी जपते हैं, माता को बड़े बड़े भोग भी देते हैं, सब कुछ करते हैं जो जो पूजा पाठ में होता है। लेकिन माता हमारे कहने से हमारे कार्य को क्यों नहीं करती? अब जे, जैसे देखिए कुछ भक्त होते हैं जो जिनके ताप जाप सब मजबूत होता है, जो बहुत सालों कई सालों की साधनाएं लेके अपने साथ अब घूम रहे हैं, तो उनको आपने देखा होगा अधिकतर करके कि जब वो माता से या किसी भी देव से देवी से बोल देते हैं कि हे माता, हे देवता, ये कार्य इस बंदे का हो जाना चाहिए, फिर आप देखते हैं कि भाई उसका कार्य हो जाता है। मतलब माता जो बड़े-बड़े भक्त हैं उनकी तो सुन रही है, लेकिन हमारी क्यों नहीं सुन रही? हम भी तो एक छोटे से सेवक हैं। यही सवाल आपके मन में कहीं ना कहीं घूमता है। तो अब आपके मन में ये सवाल जीवन में कभी नहीं घूमेगा, क्योंकि मैं आपको केवल एक बार ये कार्य बताऊंगी जो सिर्फ आपको एक बार ही करना है। माता काली के मंदिर में ये छः चीज़ें आपको चढ़ानी है जो जो मैं बताऊंगी, और बस एक बार चढ़ानी है, ऐसा नहीं कि बार बार ही चढ़ानी पड़ेगी। एक बार चढ़ा के उसके दूसरे दिन से आप देखो जो आप कहोगे माता काली वैसा करेगी, जैसा आप चाहोगे माता काली वैसा ही करेगी। और यहाँ तक कि आप जैसा कहोगे हर देवी देवता आपके एक कहने से चलेगा, एक कहने से आपके वो काम करेगा जैसा आप चाहते हो। यहाँ माता काली की ही बात नहीं है, अन्य देवी देवता जिसकी आप मान्यता कर रहे हो, जिसकी आप पूजा पाठ कर रहे हो, लेकिन ये कार्य तो आपको करना पड़ेगा माता काली के ही नाम से, क्योंकि कलयुग की जागृत देवी माता महाकाली है जो फर्स्ट नंबर पे आती हैं, उसके बाद अनेक देवी देवता हैं। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। तो केवल एक बार आपको ये कार्य करना है और छः चीज़ों का आपको इस्तेमाल करना है। तो मैं आपको बता देती हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनें और बारीकी से इसे समझें।
तो देखिए, पहली चीज़ में आपको लेना है एक नारियल पानी वाला और दूसरी चीज़ में आपको लेनी है ग्यारह नींबू की माला, तीसरी चीज़ में लेना है माता का ओरिजिनल वाला सिंगार, ठीक है। चौथी चीज़ में आपको लेने हैं दो जायफल और पांचवी चीज़ में आपको लेनी है इक्कीस लौंग और छठवीं चीज़ में आपको लेने हैं नौ बतासे, ठीक है जी। ये छः चीज़ें हैं जो जो मैंने आपको बता दी हैं। अब इन छः चीज़ों का आप लोगों को क्या करना है वो मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से सुने। तो जी ये सारी चीज़ें, नींबू की माला आप अपने हाथों से बनाएं और अपने घर पर ही बनाएं, क्योंकि मान लीजिए अगर आप माता काली के मंदिर जाते हैं और वहाँ भी जो सामान मिलता है, अगर आप वहाँ से नींबू की माला लेते हैं तो वहाँ पे नींबू की माला आपको बहुत महंगी पड़ेगी। तो इसीलिए आप अपने घर से और अपने हाथों से बनाएं और श्रृंगार भी आप वहीं से लें जहाँ पे आप रहते हैं, क्योंकि आप मंदिर से अगर कोई भी सामान लेते हैं तो बहुत महंगा पड़ता है आपको। फिर बाद में वही हिसाब है, किसी किसी का बजट होता है, किसी किसी का नहीं होता, तो उसी के हिसाब से आप ले, आप लोगों को सारा सामान माता के मंदिर से नहीं लेना, अपने घर से लेकर जब मंदिर जाना है। अब करना क्या है, जो वहाँ के पंडित है, जब आप मंदिर पहुँच जाएंगे वहाँ के पंडितों को एक एक करके सारा सामान दे दें। सबसे पहले नारियल दें, नींबू की माला दें, सिंगार दें और ये जो लौंग बतासे जायफल है ये ये ना दें, ये तो आपको अपने हाथों से मंदिर में चढ़ानी है। जहाँ पे माता की धूनी हवन कुंड होता है वहीं पर आपको ये चीज़ चढ़ानी है। और ऐसा नहीं है कि काली माता के मंदिर में जो माता के बड़े बड़े सिद्धपीठ स्थान हैं वहाँ पर माता के हवन कुंड या धूनी होती ज़रूर है। और आपको जाना माता के सिद्धपीठ स्थान में ही है। आपके एरिए में जहाँ आप रहते हैं, आपके आसपास के एरिए में माता काली का, माँ दुर्गा का, किसी भी देवी का अगर सिद्धपीठ स्थान है तो आप वहाँ भी जाके माता काली के नाम से इस कार्य को कर सकते हैं। समझ गए? यहाँ पे आप लोगों को ज़्यादा पैसा नहीं खर्च होने वाला। और ये कार्य जो मैंने बताया है केवल आपको एक बार ही करना है और कैसे करना है सब कुछ तो मैंने आपको बता दिया है और आपकी समझ में भी आ ही गया होगा। लेकिन एक बात और बताना चाहूँगी, जब आप ये कार्य करेंगे तो आप इस चीज़ के बारे में किसी को नहीं बताएंगे, किसी को भी नहीं, चाहे वो आपका कितना ख़ास हो, कितना कुछ भी हो, किसी को भी आपको इस चीज़ के बारे में बिल्कुल नहीं बताना है। और जी ये कार्य आपको गुप्त तरीके से करना है। अगर आप इसे जितना गुप्त तरीके से करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा होता है। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है और आपकी समझ में भी आ ही गया होगा। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें, खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार। जय माता काली, ओम नमः शिवाय।